दोस्तों सब्सक्राइब कीजिए नालेद दर्पन चैनल को और दबाईए इस घंटी वाले बटन को हमारी लेटिस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए बिलकुल फिरी में हाई फ्रेंड नमस्कार श्रागत है आप सभी का हमारी यूटूब चैनल के इस वीडियो में फ्रेंड आप देख रहे हैं नालेद दर्पन चैनल और इस वीडियो के साथ मैं हूँ बिरेन कुमार फ्रेंड इस वीडियो में हम जानेंगे कि अगर आपके मोबाईल नमबर से आ आधार लिंक नहीं हो तो वह सिम आने वाले समय में बंद हो सकता है तो इसके लिए UIDAI ने एक आसान सा तरीका दिया है जिसके माध्यम से कोई भी व्यक्ति अपने आधार कार्ड को अपने मोबाईल नमबर से लिंक कर सकता है तो चलिए दोस्तों आधार को मोबाईल से आते हैं दोस्तों अपने मोबाईल नमबर से अपना आधार लिंक करने के लिए आपको सबसे पहले अपना आधार कार्ड ले लेना होगा और दोस्तों ध्यान रखें कि आपको वह मोबाईल अपने साथ में रखना है जिस मोबाईल नमबर को आपने आधार कार्ड बनवाते समय दिया था जी हाँ दोस्तों उस मोबाइल नमबर पर UIDAI के दोरा अर्थात आधार कार्ड के दोरा एक OTP नमबर भेजा जाएगा और उस OTP नमबर को आपको देना होगा दोस्तों वो नमबर लेने के बाद वह मोबाइल आप अपने पास रखने के बाद अब आपको उस मोबाइल नमबर से 14546 पर आपको कॉल करना है जिस मोबाइल नमबर को आप आधार कार्ड से लिंक करना चाहते हैं जी हाँ दोस्तों जिस मोबाइल नमबर को आप अपने आधार से जोड़ना चाहते हैं उस mobile से आप call कीजिए 14546 पर आप call करना है दोस्तों जैसे आप call करेंगे तो वहाँ पर आपको सबसे पहले आपकी नागरीता पूछी जाएगी तो दोस्तों वहाँ पर आपको भारतिय सेलेक्ट कर लेना है उसके बाद दोस्तों आपको वहाँ पर अपना आधार नमबर एंटर करने को बोला जाएगा दोस्तों आप अपना आधार कार्ड एंटर कीजिए उसके बाद उसे कनफर्म कीजिए और दोस्तों यब आपका आधार नमबर सही है तो अब आपको उस आधार नमबर से जो मुबाइल नमबर आपका लिंक है उस मुबाइल पर आपको एक OTP प्राप्त होगा दोस्तों उस OTP नमबर को आपको वहाँ एंटर करने को बोला जाएगा दोस्तों जैसे ही आप वहाँ से अपना OTP नमबर एंटर करेंगे उसके बाद आपका आधार कार्ड आपके मुबाइल नमबर से लिंक कर दिया जाएगा तो दोस्तों इस परकार से बिल्किल आसानी से बिना इंटरनेट कनिक्सन से आप सिर्फ एक कॉल करके अपना आधार नमबर अपने मुबाइल नमबर से जोड सकते हैं तो दोस्तों अगर वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो प्लिक एक लाइक जरूर कीजिए और इसी इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए हमारे इस चैनल को सबस्क्राइब कीजिए दोस्तों मिलेंगे अगले वीडियो में तब तक के लिए नमस्ता